जो मेरे पिछे देखने वो है फुटाला लेग हम बहुत करीब आच चुके है वैसे आज का वेदर बहुत अच्छा लग रहा था मुझे लगा कि व्लॉगिंग कर लेना चाहिए मैं जब आई थी तब समर सीजन में आई थी मैं तो निकली थी वाउप करने यहां जगा जगा पर मेंडग पड़े हुए बहुत बड़े मरगे बिचारे गाडी के निचे आखी हमका बड़ रोगे तो गाइस अभी जो आपने देखा था ओफिशेरी कॉलेज था जस्ट उससे फोड़ा सामने के और मिखलेंगे तो फुटाला लेक आजाएगा अभी स्कूल का टाइम हो गया है तो बहुत स्कूल बसे जाते हुए नजर आएंगे अब आज हम देखने वाले है फुटाला लेक इससे पहले भी मैंने फुटाला लेक का व्लॉग बनाया था बट वह अच्छा नहीं बन पाया था क्योंकि उस लोग बहुत सारा कंस्ट्रॉक्शन शुरू तब वाव इससा सही लग रहा है ना एक रिट वान तू तू त्री पानी गिरा तो गाइस ठीक मेरे सामने है फुटाला लेक च्प्थ रिच्प्थ लाइस पार मेरे सार बट नहीं है तू तू बट रिच्प्थ एक रिच्प्थ बनाया उत다 वह ठार यह यह लाइस हुईयर है सुई हुई यह देख रहे हो आप इतना शांत वादावरन इतना अच्छा मौसम रेनी सीजन में तो फुटाला लेक आने का मजाई कुछ और होता है यह आसमान में शाय हुए काले बादल यह ग्रीनरी यह शांत वादावरन इतना सही लग रहा है न और अगर आप नाकपुर में ही रहते हो और फुटाला लेक का यह व्यू देखने रेनी सीजन में यहां नहीं आते हो तो फिर क्या फायदा मैं तो इस वक्त पूरे मज़े ले दे रहे है अगर आपको स्ट्रेस दूर करना है तो मॉर्निंग टाइम बेस्ट रहेगा फुटाला लेक में तो गाइस में तो आई की पुटाला लेक अब मैं काफी देर बैट शुकी भी हूं बहुत तेर फुटाला लेक पे बैटने के बाद बारी शुरू होगी है मुझे तो इस वाले अंगल से दिखाओं की फुटाला लेक में एक सेगे ना यह तो बहुत चेंजेस हो चुके हैं फुटाला लेक में पहले यह ऐसा नहीं हुआ करता था और यहां तो अभी अंदर जाने की परमिशन बिल्कुल भी नहीं है और यह जो टूरिस्स लोग होते हैं उ यहां की नाखपूर की उनका ध्याना करशित करने के लिए और बहुती खुपसूरत तरीके से फुटाला लेक को बनाया जा रहा है और यहां पे यह जो आप लोग देख रहे हो यहां तरह तरह के शॉप्स लगने वाले हैं रेस्टॉर्ण टाइप के और भी कोई शॉप्स हो सकते हैं पिस वक्त दो यह जानी की बिलकुल भी पॉमिशन नहीं है यहां पे शायद टिकेट घर कुछ है और यहां से अभी तो कोई आइडिया नहीं है मुझे क्योंकि यहां से अंदर नहीं जाने दिया जाता है इस वक्त तो मैं आप लोग को बाहर से ही दिखा सकती हूँ नेक्स टाइम जब यह ओपन हो जाएंगा तो मैं फिर से व्लोग बनाऊंगी और आप लोग को अंदर से भी दिखाऊंगी कि यह होता कैसा है अंदर से देखा आपने कितना बड़ा है तो वारिज हमने पुताला लेक देख चुके है अब बारिज भी होने वाली है थोड़ी बुंबे स्टार्ट होगी है अब मैं घर जाने वाली हूँ बस मैं मॉर्निंग वाक करने निकली थी और वेदर बहुत अच्छा अरे बापरी एटाओगी देखाँ इतना घूर रहा है मुझे बस कार्ट मत लेना अच्छा लगा और इमनिंग काई पर बहुत अच्छा लगेगा जब अंधेरा ओजाताहे ना तब वहां पे वॉटर फॉंटेन चालू हो जाताहे बहुत सही होताहे माहुल और वहां पे जो आज ड़ाज में जो शॉप्स लगी रहती है उस टाइम पे अभी तो बंदी रहता इस टाइम पे, पर जादा दर कपल्स लोग जाते है वहाँ पर इस टाइम पर दो पहर में में अगड़े इमनिंग तो फैमिली टाइम होता है, इमनिंग काइम में फैमिली जाती है, अपने वाव तह सही है यह सही लग रहा है यार मैं फोटो जरूर की चुंगी आप तो गाइस मैं तो निकल चुपी हूं और बहुत अच्छा लगा वेदर भी बहुत अच्छा है और वैसे रेनी वेदर में ही बहुत अच्छा लगता है लेक साइड जाना या ग्रीनरी देखने के ल लेकिन किसी दिन जरूर जाओंगी मैं तो कुछ भी गर सकती हूं मेरे पीछे जो सेकरिटी गार्ड खड़े है ना उन्होंने मुझे अंदर नहीं जाने दिया कॉलेज के वो उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी है तो वहां ही जाएंगे हम लोग लेकिन मैं जहां खड़ी हूं इतने ब्यूटिफुल जग मैं खड़ी हूं मैं आपको दिखाना चाहूंगी बोलने से आपको समझ में नहीं आएगा इतनी सई ग्रीनरी है यहां पर फोटो भी अच्छे आएंगे वीडियो शूट भी बहुत अच्छा होगा अगर कोई प्रीवेडिंग शूट अगरे कर जाना बाइब दया से खड़ीं दूट एंगा अच्छा होगा अच्छा आऑर्ब शाच्छार बहुत आए यहांब शचाना तरने से बाईब अच्छावफ बगचा आपको अच्छा आएगरे कोई अच्छा आछोग आएगरे कोई इतनी साइब शूब भीयो शूब भीग स तो गाइस आप लोगोंने देखा किती प्यारी ग्रीनरी है और मैं तो नेचर लवर हूँ ही जहां भी ग्रीनरी दीखी वहां तो मैं छोड़ती नहीं हूँ वहां का फुटेश तो मैं लेती हूँ यह देखो कि अस वही लग रहा है ना और मैं बड़ा मजा रहा है ग्रीनरी देखके मेरा तो पता नहीं दिल खुश हो जाता है जब भी मैं ग्रीनरी देखती हूँ मैं पागल हो जाती हूँ अभी जो पीछे आप लोग देख रहे हो इस तरफ जंगल है और मैंने से क्रेटी गार्ड से पर्मिशन ली है जादा आगे मैंने ही जाने वाली हूँ क्योंकि वहां रेंगने वाले जानवर बहुत मिलने वाले है मुझे साप बिच्छो से भाटर लगता है तो मैं बस यही सामने सामने जाओंगी आप लोग दिखाओंगी बस तो गाइज हम इस तरफ जाना है इस तरफ तो दरगा है और हम लग थोड़े से क्लीन जगह से जाते है ताकि साप बिच्छू भी हमारा कुछ नभी गाड़ सके उपर चड़ना उपर की और यह देखो इस तरफ ओ भाई ओ भाई सापना निकले मुझे डाल लग रहा है बस यहां से में फिसल के गीरना पाओ सही ट्रैकिंग है यह तो सही लग रहा है तो पागल में कहीं भी चली जाती हूँ यह देखो मैं कहां जा रही हूँ अभी यह द्रैकिंग स्पॉट लग रहा है मुझे वैसे सामने की और जंगल है जंगल में जाने की बिल्कुल भी परमिशन नहीं है बस मेरा पैर न फिसल जाए क्योंकि रेनी सीजन है तो पैर फि और भी आगे निकल जाओ बस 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 मैं इतनी दोर आ गई हूँ ओ माई गॉड नीचे देखना चाहोगे मैं कहां से आई हूँ यहां से नज़र आ रहा है अब नेक्स टाइम किसी के साथ आओंगी तो इससे भी आगे जाओंगी अकेले तो मेरे फट रही है मैं नहीं जाने वाली अकेले जंगल है न अभी नहीं जाओंगी मैं चलो हम नीचे उतर जाते हैं अब मेरा मन कर रहा है कि थोड़ा सा एक स्टेप और आगे बढ़ा लूँ मैं आगे जाती हूँ क्या पता ही मेरा लास्ट वीडियो रहेगा इतना भी कोई खत्रा तो नहीं लग रहा है मुझे बस साब बिच्छू से डर लगता है मुझे इसने से कुछ भी निकल सकते हैं बारिश की दिन है मैं जा रही हूँ भाई मुझे डर लग रहा है मैं जा रही हूँ मैं या गीर के पड़ी रहूँगी कोई मुझे बचाएगा भी नहीं चलो मेरिटर कीडे भी बहुत है स्पाइडर भी है अब भाई संबल के कदम रखना या आप से कुछ भी निकल सकता है साब पिच्छू इस तरफ जंगल है बढ़ मैं इस तरफ नहीं जाने वाली हूँ मैं जाने वाली हूँ उल्टे पाउ घर की और लौतने वाली हूँ और पैर काफी फिसल रहा है मेरा अब मैं केमरा अंदर रख देने वाली हूँ रख केमरा तूट जाएगा अब घिर गया तो जो निकलना पड़ेगा वो लोग पीछे से देख रहे हैं गार्ड लोग में दिखा दूँ आपको दिख भी रहोंगे उन लोग को लग रहा है कि मैं कहां अंदर चली जाओंगे इनकी परिसनल प्रोपर्टी में वैसे यहां साप बिच्छू भी निकलते हैं उनका सही कहना है और मुझे साप बिच्छों से बॉर्डर लगता है तो मैं अब यहां से निकलने वाली हूँ और उमीद करते हूँ कि आज का व्लॉग मेरे को बहुत पसंद आया होगा और जरूर मेरे वीडियो को आज का मेरे व्लॉग आप लोग को पसंद आया होगा तो जरूर मेरे यार मेरे वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को न भूलिएगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चिल्डें बापाई